हेलो एरीज एरीज यानी मेष राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो आज हम एरीज यानी मेष राशि के लिए लव रीडिंग करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि एरीज आपके पार्टनर आपके लिए क्या फीलिंग रखते हैं और वो आपसे क्या चाहते हैं। फिर हम देखेंगे कि आप अपने पार्टनर के लिए क्या फीलिंग रखते हैं और आप उनसे क्या चाहते हैं। फिर लास्ट में हम इस रिश्ते का आउटकम देखेंगे कि ये इस रिश्ते की सिचुएशन क्या रहने वाली है या ये रिश्ता कैसा रहने वाला है। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं, यूनिवर्स से पूछते हैं। ये सात जनवरी से चौदह जनवरी तक वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग होगी और ये एक जनरल रीडिंग है तो इसलिए जिस पर जितनी रेजोनेट होती है उतनी आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। ये सौ परसेंट रेजोनेट नहीं हो सकती सकती क्योंकि ये एनर्जी चेंज होती है और एक जनरल रीडिंग है। तो चलिए चलते हैं, यूनिवर्स से पूछते हैं कि आने वाला सप्ताह आपका कैसा रहने वाला है, आपका प्यार, आपका मोहब्बत कैसी रहेगी। तो चलिए चलते हैं यूनिवर्स जी गाइड मी प्लीज़। सात जनवरी से चौदह जनवरी तक एरीज यानी मेष राशि के दिन कैसे रहने वाले हैं। एरीज आपके पार्टनर आपके लिए क्या फीलिंग रखते हैं, वो आपसे क्या चाहते हैं, आप अपने पार्टनर के लिए क्या फीलिंग रखते हैं और आप उनसे क्या चाहते हैं और इस रिश्ते का आउटकम क्या रहने वाला है। टेम्परेंस, आपके पार्टनर आपसे क्या चाहते हैं? आपके पार्टनर चाह रहे हैं कि आप इस रिश्ते में आप बैलेंस बना कर रखें। जो गुस्सा है, जो टेम्पर है, जो आप बहुत जल्दी हाइपर हो जाते हैं, या तो आप बिल्कुल ही नहीं बोलते, बिल्कुल गुस्सा नहीं करते, या तो बहुत जल्दी गुस्से में हो जाते हैं, आप अपने लाइफ में बैलेंस बनाकर नहीं चलते। और आप जो प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ है उसमें भी आपको बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक आप बैलेंस नहीं बना लेते अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ को स्टेबल नहीं कर लेते, जब तक इन दोनों चीज़ों को आप अलग लेकर नहीं चलते, तो घर में प्यार मोहब्बत में तू तू मैं में झगड़ा होता रहेगा। और आपको ना तो ज़्यादा गुस्सा करने की ज़रूरत है, ना तो बिल्कुल शांत होने की ज़रूरत है। या तो बिल्कुल मौन हो जाते हैं या तो बहुत गुस्सा करते हैं, जो दोनों ही चीज़ गलत है। तो आपको इसमें थोड़ा सा गुस्से पर, टेम्पर पर कंट्रोल करने की ज़रूरत है और जो आप नॉर्मल स्वभाव होता है वैसा आपको नॉर्मली लाइफ जीने की ज़रूरत है और पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को भी अलग अलग समय पर अलग अलग करने की ज़रूरत है। प्यार के टाइम पर आपको प्यार करना चाहिए और काम के टाइम पर काम करना चाहिए। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो यूनिवर्स भी आपका साथ दे, देने वाले हैं, ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली हैं। तो आप अपने गुस्से को टेम्पर टेम्पर को कंट्रोल कीजिए, बैलेंस अपनी लाइफ में लाइए और अपने प्यार को, अपनी मोहब्बत को काफ़ी रंगीला आप बना सकते हैं और इसका रिजल्ट रिजल्ट भी आगे जाकर काफ़ी फ्रूटफुल हो सकता है अगर आप थोड़ा सा अपना लाइफ में गुस्सा कम कर लेते हैं और धीरज के साथ, सहजता के साथ अपनी लाइफ में कंट्रोल करना सीख लेते हैं और अच्छे तरीके से सब कुछ हैंडल करते हैं। तो वो बार बार ऐसा महसूस कर रहे हैं, आपसे यही उम्मीद कर रहे हैं कि आप अपने टेम्पर पर गुस्सा करेंगे, कंट्रोल जो आप अनावश्यक कंट्रोल करते हैं उसको छोड़ेंगे और जो लाइफ है उसको स्टेबल बनाएँगे। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, तो वो आपसे क्या चाहते हैं? वो आपसे अट्रैक्टेड हैं, आपसे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। आपका जो पहनने ओढ़ने का जो तरीका है वो उनको बहुत पसंद आता है। तो वो आपसे चाहते हैं कि वो, वो आप पर मरते हैं, मिटते हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। आपका लाइफ स्टाइल स्टाइल उनको पसंद आता है तो वो चाहते हैं कि वो भी उनके जैसे बने, उनकी त, उनके तरीके से उनको प्यार करें, मोहब्बत करें। आप भी उनकी तरफ अट्रैक्टिव हों, आप भी उनसे प्यार करें, ऐसा वो बार बार चाहते हैं, ऐसा आपके पर्सन फील कर रहे हैं और चाहते हैं कि आप भी उनकी तरफ अट्रैक्ट हों और उनसे प्यार करें, मोहब्बत करें। आप भी उनको वैसा ही प्यार दें जैसा वो आपसे चाहते हैं या जैसा वो आपसे करते हैं। और अगर आप ऐसा करते हैं तो ये काफ़ी आगे जाकर अच्छा हो सकता है। और सोच संभल कर, देखभाल कर आपको इस रिश्ते में आगे बढ़ने की ज़रूरत है, बिना सोचे समझे रिश्ते में आगे बढ़ने में, क्योंकि कई बहुत सी चीज़ें लुभावनी होती हैं और हर चीज़ चीज़ें जो लुभावनी होती हैं वो नुकसानदायक भी हो सकती हैं। तो उसके साथ साथ आपको सोच विचार कर और इसका फ़ायदा नुकसान देखकर जांच पड़ताल करके तभी इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। तो इसलिए आपको जांच पड़ताल किए बिना इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ाना है, इसमें एक अचानक से कूद नहीं पड़ना है। तो वो चाहते हैं कि बिना जांच पड़ताल के इस रिश्ते को आगे न, नहीं बढ़ाया जाना चाहिए। डेथ, आप अप, अपने पार्टनर के लिए क्या फील कर रहे हैं? आ, ये एक ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, यानी आपको लग रहा है कि सब कुछ बदल रहा है, सब कुछ ख़त्म हो गया है, ज़िंदगी एकदम चेंज हो गई है, बिल्कुल कुछ भी ऐसा नहीं रहा जो पहले था। तो आपको सब कुछ बदला बदला सा, ज़िंदगी बदली बदली सी लग रही है, सब कुछ चेंज लग लग रहा है। तो ये आप ऐसा बार बार महसूस कर रहे हैं कि इस रिश्ते में कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो सब कुछ उसने बदल कर रख दिया है, जो इस ज़िंदगी को चेंज कर दिया है। तो हो सकता है कि जो आपके पास्ट में कुछ पुरानी परेशानियाँ थी या दिक्कतें थी वो ख़त्म हो रही हैं, या आपकी लाइफ में चेंज आते आपको दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि एक समय के बाद, एक ज़िंदगी के पड़ाव के बाद सब कुछ बदला बदला नज़र आता है, चेंज आते रहते हैं, हार्मोन्स वगैरह भी चेंज होते हैं, तो लाइफ में चेंजिंग आपको दिखाई देते हैं। और जो चेंज हो रहा है उसे बदलने बदलने दीजिए, आप डरिए मत, घबराइए मत, इसका सामना कीजिए। आगे जाकर ये आपके लिए हो सकता है आपके लिए अच्छा हो, लेकिन इसको कोई रोक नहीं सकता। जो बदलना होता है समय के साथ वो बदल कर रहता है। तो उसके बाद आप एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत इसमें कर सकते हैं, नया चेंज आपकी लाइफ में इसमें आ सकता है। और वो महसूस कर रहे हैं कि आप इस चेंज को, आप मैं चाहते हैं कि इस चेंज को वो एक्सेप्ट करें और स्वीकार करें। आप उनसे क्या चाहते हैं? आप एक स्टेबिलिटी चाहते हैं, एक बैलेंस चाहते हैं, जो प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ है उसको स्टेबल चाहते हैं। और आप, आपको लगता है कि वो स्टेबल होने वाले हैं, अब वो स्टेबल हैं, वो काफ़ी दानवीर हैं, काफ़ी शूरवीर हैं, और वो और अपनी लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए, अपने प्यार मोहब्बत को आगे बढ़ाने के लिए जो आपके पास स्टेबिलिटी है, जो आप कमा रहे हैं, उसमें से कुछ ना कुछ आप अगर दान दक्षिणा करते हैं, दान करते चलते हैं, तो आपका प्यार, आपकी मोहब्बत और भी आगे बढ़ सकती है, क्योंकि ये गिव एंड टेक का कार्ड है। अगर आप इसमें दान करेंगे, कुछ ना कुछ किसी को देंगे, तो उसके बदले आप आशीर्वाद, प्यार, मोह ममता, ममता को भी पाएँगे। तो जो आप कमा रहे हैं, जो आप स्टेबल हो रहे हैं, तो जो आपकी लाइफ में इनबैलेंस है, आपको बैलेंस लाने की ज़रूरत है और प्यार मोहब्बत में और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। जो इनबैलेंस हो रहे हैं आप बार बार, तो उसमें स्टेबिलिटी लाइए, उसमें बैलेंस ठीक कीजिए, और जो आप कमा रहे हैं उसमें से कुछ दान वगैरह करते चलिए और आप काफ़ी स्टेबल हो सकते हैं। ये आगे जाकर काफ़ी आपके लिए अगर आप दान वगैरह कर, करेंगे या कुछ किसी को देंगे, किसी की मदद करेंगे तो बदले में आप भी मदद पाएँगे। तो ऐसा आप चाहते हैं उनसे कि वो लाइफ में बैलेंस लाएँ, जो जो ऊपर नीचे जो इम्बैलेंस जो लाइफ हो रही है उसमें स्टेबिलिटी लाएँ और वो प्यार को समझें, मोहब्बत को समझें और कुछ ना कुछ देते चलें ताकि प्यार के बदले वो प्यार पा सके। ऐसा आप उनसे चाह रहे हैं। इस रिश्ते का आउटकम क्या रहने वाला है? इस रिश्ते का आउटकम कुछ अच्छा दिखाई नहीं दे रहा। इसमें लग रहा है कि कुछ ना कुछ परेशानियाँ आपके लाइफ में आई हुई हैं। तो आपको चाहिए कि जो परेशानियाँ हैं, जो दुख दुविधाएँ हैं, जो या तो आप के घर में कुछ ना कुछ इस रिश्ते को लेकर कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है, कोई परेशानियाँ आ रही हैं, या तो फिर आपके माइंड में कोई द्वंद्व युद्ध चल रहा है इस रिश्ते को लेकर। आपको लग रहा है कि ये रिश्ता बदला बदला सा है, बदल रहा है, ये वैसा नहीं रहा जैसे शुरू में था। तो इसको आपको चाहिए कि आ, इसको या तो आपको कुछ दिनों के लिए रोक देना चाहिए, इस पर आगे नहीं बढ़ना चाहिए, या फिर सोच समझ कर मिल बैठ कर बातें करके अगर शांति से आप इसको सुलझाने की कोशिश करते हैं और समय ये एनर्जी जब ख़त्म हो जाए, जब ये समय चला जाए, उसके बाद आप इस रिश्ते को आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसमें अभी के लिए, फ़िलहाल के लिए आपको रुकने की ज़रूरत है, क्योंकि इस, अगर इसको आगे नहीं रोकेंगे आप तो इसमें लड़ाई झगड़ा होने के आसार हो सकते हैं। तो आपको चाहिए कि या फिर आपके जो दिमाग में, जो मन में जो द्वंद्व युद्ध चल रहा है जिससे आप परेशान हो रहे हैं, आप काफ़ी कंफ्यूजन में हैं, परेशानी में हैं, दिक्कत में हैं, जो आपके अंदर जो लड़ाइयाँ चल रही हैं उससे शांत हो, होने का आपको वेट करना चाहिए। जब आप शांत हो जाते हैं, जब आप को लगता है कि सब कुछ ठीक हो गया, तभी आपको इसमें आगे बढ़ना चाहिए। तब तक के लिए अगर आप पहले इसमें कोई जल्दबाजी करते हैं तो इसमें नुकसान उठाने के चांसेस हो सकते हैं, आप इसमें नुकसान उठा सकते हैं। तो नुकसान से बचने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए और मिलजुल कर सोच समझ कर जो लड़ाई झगड़ा या आपके बीच में कुछ तनाव हो रहा है उसको सुलझाने की ज़रूरत है। आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, प्रोत्साहन मिलता है। और वैसे भी मेरा चैनल नया नया है तो आपके जो सब्सक्रिप्शन आप के जो सब्सक्राइबर होते हैं वो काफ़ी मायने रखते हैं। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भर भर के व्यूज़ दीजिए। ना, फिर एक वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिए। नमस्ते, thank you so much.